और कैसे हैं सर आप क्या नाम है आपका पास रखो तोड़ा से और पास करो हाँ कौन सा गाउँ है अपना खुसरी गाउँ है आपके गाउँ में हमारी मेडम आच चुकी है कंपणी की मालिक जो है एडी डारेक्टर तपस्या गोईल जी तो आपके गाउँ में हमने पहले एक बीडियो बनाया है लेसुन पर और आपके गाउँ में हमने एक नई फसल देगी है मतर की जो यहां पर सुरुवात हो रही है साथ इससे पहले नहीं होती थी मेरे अनना से ऐसा ही कुछ है तो इस मतर पर इस समय जो है फुरूटिंग स्टार्ट हो रही है इसके लिए हमने य मतर की कैसे चलती है और यहां पर जो है कैसे फुरूटिंग होती है तो सबसे पहले हम इदर लेके थोड़ा सा इसका यह फिलोवरिंग स्टेज है फिलोवरिंग इस पर होती है उसके बाद में इसी फूल के माध्यम से हमारी मतर बनती है तो कुछ फलियां भी हम आपको है और फ्लॉवरिंग स्टेज ही है थोड़ा सा दिखाएं एक दो फलियां हमें आप अब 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 तो यह फूल ही है अभी जो है इस पर कि यह वाली है यह छोते है हां इस टैप से यह जो है इस पर मैटर बनती है और इसकी क्या पैदाबार रहती होगी बताएं बाव जी थोड़ा सा इसकी पैदाबार एक बीगे में 20-25 पैकेट कितनी बार तो ड़ाई हो जाती है इसकी लगवग तो क्या फाइदा रहता है मतलब इसको करने से कितना मतलब किसान को बेनिफिट होता है इससे तो मंडी के 3.28 रुपे किलो यानि कि अगर 25 पैकेट निकलते हैं और एक एकड में पच्छिज एक बीगे में यानि एकड की बात करें तो सबाव सो कट्टे निकलते हैं और सबाव सो कट्टे का जो बजिन हो जाता है वो लगव लगव बासट कुंटल हो जाता है बासट कुंटल को अगर मल्टिपलाई करेंगे तो लगव बहुत अच्छा मारजन रहेगा किसान के लिए तो सबी लोगों से ये अन्रोध है कि जादा से जादा मटर रुकाएं और मटर में हमारे कुछ उत्माद लगाए जाते हैं जैसे कि गदर है आप कहां लगता भी है लेसन में पूरी तरीके से लगता है गदर हमारा जो है उसके बाद जमीन में डालने के लिए हमारा एच्पी करेट के नाम से अगर 24 करेट का अगर इस प्रे करते हैं तो इस पर फलियों की संख्या कई गुना जादा हो जाएगी तो जहां आपके कट्टे जो है एक इकड में सवाव सो कट्टे निकलते हैं वो कट्टे डेड़ सो से पोने 200 कट्टे तक हो जाता है ठीक है तो इसलिए इसमें जो है 24 करेट का भी इस प्रे करें ठीक है आज के लिए खुसरई में इतना ही धन्यवाद